So hello everyone, welcome to Abhimanu IAS number one coaching of HCS। क्यों? इसके पीछे एक रीजन है। तो चलिए पहले रीजन को बताऊंगा। आप बताइए आपका अभ्यास कैसे चल रहा है मेरे बच्चों? क्या आप लोगों का जो प्रिपरेशन का मोड है वो ऑन हो चुका है बिल्कुल तरीके से? Because अब थोड़े समय बचा है आपके प्रीलिम्स में, ठीक है। देखो प्रीलिम्स का आज ये खास सेशन है, रीजन इसमें कुछ वाइटल इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, ठीक है। देखो मैं आपको अभी बता दूं क्यों नंबर वन है भाई, इसके पीछे रीजन है। क्या रीजन है? देखो अगर मैं बेसिकली आपसे बात करूं, 41 प्लस सिलेक्शन इन 2021, 2021 में 41 से ज्यादा सिलेक्शंस थी सिर्फ abhimanu IAS के द्वारा, क्लियर। और जब 60-62 बच्चों को ही बुलाया गया उसमें 27 से ज्यादा सिलेक्शंस थी 2022 में, तो हुए ना भाई नंबर वन। है कोई ऐसा आसपास भी नहीं होगा, मुझे पता है, because हम क्वालिटी पे विश्वास रखते हैं। आपको लेक्चर्स में दिख ही रहा होगा, क्लियर। एक और क्वालिटी आई है निकल के, वो क्या देखो, HCS Prelims टेस्ट सीरीज। अब वो समय आ चुका है कि आप एक अच्छी टेस्ट सीरीज यानी abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज को अवेल करें, जिसके अंदर क्या है आपके 26 is a huge number of test, 26 आपके पास टेस्ट है, 8500 जी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 6500 रुपीज की है। देखो इसके अंदर क्या कंप्लीट general studies के 4 टेस्ट मिलेंगे आपको और सी सेट के कंप्लीट आपको इसमें 4 टेस्ट मिलने वाले हैं, क्लियर। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज अभी अवेल कीजिए, क्लियर। हाँ जी हाँ जी, मेरे को पता है। अब अब वो बच्चे कहेंगे सर हरियाणा जी के कैसे पढ़नी है, हरियाणा जी के का क्या है, उसके लिए भी पूरा इंतजाम है abhimanu IAS के द्वारा। क्या है हरियाणा जी के टेस्ट सीरीज, देखो आपके पास कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन प्रीलिम्स में आते ही आते हैं, है ना। 500 एमसीक्यू क्वेश्चन है, 500, 500 is a big number, clear. सिर्फ और सिर्फ कितने की, सिर्फ और सिर्फ 400 रुपीज की। तो मेरे हिसाब से कोई घाटे का सौदा नहीं, ये आपको कुछ ना कुछ आउटपुट ही देके जाएगा, क्लियर। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए, because ये कुछ इंपॉर्टेंट है, ये कुछ खास है, ये कुछ अलग है मेरे बच्चों, क्लियर। <coughs> चलिए हमारे पास है आज मिक्सचर एंड एलिगेशन के कुछ क्वेश्चंस, क्लियर। देखो सबसे पहले एलिगेशन होता क्या है, मिक्सचर तो आपको पता है कि ये पानी डाल दिया, वो डाल दिया, लिक्विड डाल दिया, दूध डाल दिया, है ना, अल्कोहल डाल दिया, वाइन डाल दिया, ऐसे करके क्वेश्चन आते हैं। बट समझिए आपके पास सबसे पहले एलिगेशन क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट है जिसका मैं आपको भी पूरा बताने वाला हूं। <coughs> एलिगेशन क्लियर? देखो सपोज करो मेरे पास यहाँ पे कोई ए डाटा है, <coughs> थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा उसके बाद जल्दी से क्वेश्चन में चलेंगे। यहाँ पे कोई बी डाटा और यहाँ पे कोई सी डाटा है। आपने देखा होगा कि एलिगेशन लगाते हैं, बट एलिगेशन यूज कैसे करना है वो मैं बताता हूँ आपको। बेसिकली होना क्या चाहिए, आपके पास आपके दो कंडीशन होती हैं, या तो A greater than C greater than B. इसका मतलब ये वाला जो नंबर है ना जो आप नीचे लिख रहे हो बीच में, ये नंबर इनके बीच में लाई करेगा। एवरेज की तरह ऐसे नहीं है कि 10 से 15 है तो आपके पास ये 12.5 होना चाहिए, नहीं, कहीं भी 10 से 11 भी हो सकता है और 14.9 भी हो सकता है, बट 10 और 15 के बीच में कोई नंबर होगा वो। क्लियर? और दूसरी कंडीशन क्या है, ऐसा भी तो हो सकता है कि बी बड़ा हो सी से और ए छोटा हो, बिल्कुल दोनों कंडीशन है फुलफिल है मेरी, बस ए और बी के बीच में सी कहीं पे लाई करना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। क्लियर? अब दूसरी चीज सुनो, अगर मैं यहां पे ले रहा हूं कॉस्ट प्राइस, तो यहां पे क्या आएगा कॉस्ट प्राइस, और यहां पे भी क्या आएगा मेरा कॉस्ट प्राइस। क्लियर? <clears throat> दूसरी चीज क्या है, अगर मेरा यहां पे सेलिंग प्राइस है तो ये मेरा क्या आएगा सेलिंग प्राइस आएगा, और ये भी क्या आएगा सेलिंग प्राइस। ठीक है, अगर मेरा ये स्पीड है तो यहां पे भी मैं स्पीड की बात करूंगा और यहां भी मैं किसकी बात करूंगा स्पीड की। इसका मतलब <coughs> जिस जहां क्वेश्चन में तीन क्वांटिटी आपको दिखे वहां पे आप इसको लगा सकते हो, चाहे वो प्रॉफिट लॉस का चैप्टर हो, चाहे वो आपका क्या नाम है परसेंटेज का चैप्टर हो, चाहे वो आपका प्रॉफिट लॉस हो, चाहे स्पीड टाइम डिस्टेंस का आपका कोई भी चैप्टर हो। क्लियर? तो याद रखिए ये कोई चैप्टर नहीं है, एलिगेशन कोई चैप्टर नहीं है, इट्स अ कॉन्सेप्ट कहीं जगह बोला जाता है, और ये कॉन्सेप्ट सिर्फ जब यूज होगा जब अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। अब एक बात और सुनो, सपोज करो <clears throat> ये मेरे पास कॉस्ट प्राइस है, ये या ऐसे लिख लो, ये मेरे पास स्पीड है, ये भी मेरे पास स्पीड है और ये भी मेरे पास स्पीड है। आप माइनस करोगे कुछ क्वांटिटी आएगी, ये क्वांटिटी किसका रेशो आती है ये पता है आप लोगों को? बेसिकली आज इस एक छोटे से सेशन में सारा क्लियर कर दूंगा एलिगेशन मिक्सचर का मैं। देखो स्पीड का यूनिट्स क्या होता है बेटा, क्या किलोमीटर पर आवर होता है, यानी पर आवर, पर के साथ जो भी चीज दी होगी ना ये उसका होगा। इसका मतलब अगर यहाँ स्पीड ले रहे हो, स्पीड ले रहे हो स्पीड, तो ये किसका रेशो आएगा आपके टाइम का रेशो आएगा। अगर कॉस्ट प्राइस है, कॉस्ट प्राइस कैसे लिखोगे, रुपीज पर केजी, रुपीज पर केजी, रुपीज पर केजी, तो रुपीज पर के साथ क्या केजी, केजी क्या होता है क्वांटिटी का रेशो। Is that clear? तो ये थोड़ी सी अलग बात है जो मैंने आपको बताई है, होपफुली ये क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो भैया सेशन को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और आपके फुल टेस्ट सीरीज भी है और आपके पास हरियाणा जीके का भी टेस्ट सीरीज सिर्फ और सिर्फ 400 में, और पहले पहले वाली है 6500 में। क्लियर? देखिए एक बार फिर दिखा दूं मैं, देखिए <clears throat> सिर्फ और सिक्सटी, सिक्सटी फाइव हंड्रेड और सिर्फ और सिर्फ 400। क्लियर? चलिए भाई बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> अब merchant has 1000 kg of sugar, part of which he sells at 8% profit, <coughs> माफ कीजिएगा, एंड रेस्ट एट 18% प्रॉफिट। देखो मैंने माना भाई 1000 केजी है, बेसिकली हम करते कैसे, एक्स मान लिया थाउजेंड माइनस एक्स नहीं, मैंने माना कि एक को ए पे बेचा है, ये ए है, मतलब थाउजेंड का ए और बी पार्ट कर लिया, जिसमें क्या है मेरा ए और बी को जोड़ूं तो मेरा कितना आएगा मेरे बच्चों, ए और बी को जोड़ने पे कितना आ रहा है वन थाउजेंड। क्लियर। इसको कितने बेचा है एट परसेंट के प्रॉफिट पे, दूसरे को एटीन परसेंट के प्रॉफिट पे। अल्टीमेटली क्या करें इन द होल, इसका मतलब आठ अठारह चौदह। अगर सपोज करो आपने फोर्टीन लिखा या एटीन लिख दिया तो एटीन एट और फोर्टीन की रेंज से बाहर होगा, तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या आएगा आपके पास fourteen percent. Clear, is clear. अब आपको बोला जाता है एरो एरो लगा दिए जाते हैं भाई, वो बेफुजूल वाला तरीका है। क्या करना देखो, बड़े में से छोटा माइनस करना, ये कितना हो गया अट्ठारह माइनस ऑफ चौदह, ये क्या लिखेंगे चौदह माइनस ऑफ आठ। क्लियर, मैंने बताया था ना ये ए, ये बी, ये सी। कंडीशन लो पहले, A greater than C greater than B, तो माइनस करो, ये कितना आएगा ए माइनस सी, और ये कितना आएगा C minus of B. Clear, ये ऐसा आएगा मेरे बच्चों। क्लियर। अब देखिए जरा, ये कितना हो गया मेरे पास छह रेशो, सॉरी चार रेशो कितना छह, यानी दो रेशो तीन। ये किसका रेशो आया है, क्या है मेरे प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होता है किसमें होएगा रुपीज पर केजी, ऐसी बोलोगे चार रुपए पर केजी का प्रॉफिट हुआ, तो ये किसका रेशो आया आपकी क्वांटिटी का। इसका मतलब अगर ए रेशो बी निकालोगे आप, वो किस रेशो में तोड़ा था आपने टू रेशो थ्री, यानी पांच यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई वन थाउजेंड। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है आपके पास टू हंड्रेड, दो की वैल्यू कितनी आ गई चार सौ, तीन की वैल्यू कितनी आ गई छह सौ। वो क्या पूछ रहा है आपसे, profit is the quantity sold at eighteen percent, eighteen percent वाली भी कितनी है आपका ऑप्शन नंबर सी छह सौ के जी। तो जल्दबाजी में ए ऑप्शन मत लगा देना, चार सौ भी ऑप्शन में। क्लियर। तो भैया लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है ऐसे क्वेश्चंस के लिए, ऐसे डेटा के लिए। क्लियर। चलिए चलिए, बहुत अच्छा question. A can contains a mixture of two liquids A and B in a ratio seven ratio five. देखो आपने क्या दिया, ए रेशो बी किस रेशो में दिया है seven ratio five. When nine litre of mixture are drawn. चलो एक बात बताऊं, सपोज करो आपने घर पे ना चाय बनाई है ना, आपने बढ़िया से चाय बनाई, आप मम्मी पापा के लिए चाय बना रहे हैं है ना, ऑफिसर हो गया अब एक, चाय बना रहे हैं फिर भी अच्छी बात है, पेरेंट्स के लिए हमेशा रिस्पेक्ट करनी चाहिए भाई। तो आपने क्या किया, देखो आपने तीन कप चाय बनाई, एक अपने लिए एक अपने माता पिता के लिए। तो क्या जो मम्मी पापा ने चाय पी उसका टेस्ट भी आपकी चाय के टेस्ट के बराबर होगा? नहीं। यस, अगर आपने सेम क्वांटिटी डाली, मतलब सेम मिक्सचर डाला है, वही चाय पत्ती डाली है, वही आपने उसके अंदर चीनी डाली है, इतना ही दूध और इतना ही पानी, क्लियर, तो सेम कंसंट्रेशन की चाय बनेगी। वही बात है कि अगर मैंने क्या किया, <coughs> मैंने इस चाय के पतीले में से कुछ चाय निकाल ली, तो क्या मैं अभी भी आप बोलूंगा जितना मीठा पहले था उतना मीठा अब है? यस, बिल्कुल।
कि जब मैंने <coughs> एक मिक्सचर में से कुछ मिक्सचर निकाल लिया तो अभी भी जो मेरे पास ए रेशो बी का क्या दिया है, मिक्सचर का रेशो दिया, वो बिल्कुल सेम रहेगा जब तक मैं ए या बी में से कुछ पुट ऑन नहीं करता। क्लियर? ये क्या है, जब यहां से नाइन लीटर आपने निकाला हुआ है प्यारे बच्चों, ठीक है। अब देखो ए रेशो बी कितना है मेरे पास, पहले सात रेशो पांच, ठीक है। सेकंड में क्या है मेरे पास, when nine litre of mixture are drawn off the can is filled with B। अब आपने बी को फिल कर दिया, the ratio of A ratio B become seven ratio nine. देखो एक बात याद रखना, जब भी आप कोई चीज मिक्स करते हो ना तो दूसरा कांस्टेंट रहता है। इसका मतलब आपने यहाँ पे बी को मिक्स किया, यानी बी आपने ऐड किया, तो डेफिनेटली ए कांस्टेंट रहना चाहिए। यस, अगर नहीं होता तो मैं बनाता, अगले क्वेश्चन में बना के दिखाऊंगा आपको कुछ क्वेश्चंस में। तो यहाँ पे चार यूनिट ऐड हुआ, बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना ऐड किया है, नाइन लीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन बाय फोर लीटर। ये बताइए क्लियर हुआ? बिल्कुल होना भी चाहिए। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई मेरे बच्चों, नौ बटे चार लीटर। अब मुझे क्या कह रहा है वो, अब वो क्या कह रहा है कि यहां पे देखो कितना है, ये ये कितना हुआ, सात पांच बारह, यानी सात रेशो पांच था, यानी कितना हुआ बारह यूनिट। बारह यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, नौ बटे चार, तो नौ तिया कितना हुआ। इसका मतलब जब आपने ये नौ लीटर निकाला हुआ था तो सत्ताईस लीटर आपके पास टोटल सोल्यूशन था। इसका मतलब जब इनिशियल पे जाना है तो इस सत्ताईस पे प्लस नौ ऐड कर दो, कितना होगा यहाँ पे थर्टी सिक्स लीटर। और किस रेशो में है वो, सात रेशो पांच, यानी मैं क्या कहूंगा बारह यूनिट की वैल्यू कितनी है छत्तीस, एक यूनिट की वैल्यू कितनी है तीन, सात की वैल्यू कितनी है इक्कीस लीटर, पांच की वैल्यू कितनी है <coughs> पंद्रह लीटर। तो अब क्या कर रहा है, लिक्विड ए कितना है, option number C इक्कीस litre is the right answer. Clear? Please कोई डाउट हो, कोई भी आपको लगे कि क्वेश्चन में कोई दिक्कत है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में हम लिख सकते हैं, पूरी तरीके से आपकी हेल्प करेगी हमारी टीम। क्लियर? चलिए नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहे हैं बच्चों। चलिए, अब mixture of 150 litre of wine and water contain 20% water. How much more water should be added so that becomes 25% in the new mixture? देखो बच्चों, साफ सी बात है, मेरे को 150 लीटर दिया है, है ना, इसमें मुझे वाइन और वाटर का कुछ मिक्सचर दिया है। क्या दिया है? वाइन एंड वाटर, और देखो 20% वाटर है तो टोटल 100% होगा मेरे पास। क्लियर? तो डेफिनेटली वाइन कितने होंगे मेरे बच्चों, 80%, यानी वाइन और वाटर का जो रेशियो वो कितना होगा मेरे पास, four ratio one. Clear? Four ratio one होगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनना जरा, जब आपने क्या करना है, आपने वाटर को 25% करना है, इसका मतलब वाइन और वाटर। इनिशियली कितना था मेरे पास? फोर रेशो वन। फाइनली कितना हो गया मेरे पास? अगर 25% वाटर है तो डेफिनेटली 75% वाइन होगा, यानी कितना हो गया? <coughs> जो फोर रेशो वन था वो कितना हो गया? थ्री रेशो वन हो गया। इतनी सी बात बताओ, क्लियर है? अब मुझे सिर्फ एक बात बताइए आप, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको कि जब मैं कोई एक्सटर्नल चीज ऐड करता हूं, आप वाटर ऐड कर रहे हो तो क्या वाइन की कंसंट्रेशन चेंज होगी? नहीं, वाइन की कंसंट्रेशन जितनी बेटा पहले थी उतनी ही अब रहेगी। इसका मतलब क्या है आपके पास, इसे करो तीन से मल्टीप्लाई, इसे करो चार से, बिकॉज मुझे चार और तीन को बराबर बनाना, तो एलसीएम लेंगे तो ये कितना हो गया, तीन चौके बारह, तीन एकम तीन, चार तीन बारह, चार एकम चार, क्लियर? यानी जो बारह रेशो तीन था वो बारह कितना रेशो कितना हो गया, चार। अब भाई वाइन मेरी बराबर होगी, इसका मतलब आपने वाटर ऐड किया कितना यहाँ पे, एक unit, but according to question कितना बोला जा रहा है मुझे अभी पता नहीं है, बट यहाँ पे क्या है मेरे पास, तो बारह तीन पंद्रह, पंद्रह यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, वन फिफ्टी लीटर, बिकॉज ये मेरे पास इनिशियल क्वांटिटी और मेरे पास क्या है फाइनल क्वांटिटी। पंद्रह की वैल्यू कितनी, डेढ़ सौ, एक की वैल्यू कितनी आ गई दस, तो यहां से कितना हो गया बारह हजार सोलह, सोलह की वैल्यू कितनी आ गई इंटू टेन, एक सौ साठ। इसका मतलब जो पहले एक सौ पचास था वो एक सौ साठ आ गया। <coughs> तो मैंने कितनी क्वांटिटी ऐड की होगी बेटा, option number A ten litre is the right answer of this question. Clear? तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बिकॉज ये क्वेश्चन बहुत अलग है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहा हूं मैं। <coughs> चलिए ये क्वेश्चन मैं चाहूंगा आप खुद ट्राई कीजिए बच्चों, और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं चेक करूंगा पर्सनली, ठीक है। The ratio of petrol and kerosene in a container is three ratio two. चलो भाई, petrol kerosene, the ratio of petrol and kerosene in a three ratio two. If when ten litre of mixture is taken out and replaced by kerosene, देखो फिर वही बात, <coughs> जब आपने दस लीटर का मिक्सचर निकाल लिया, जब ये पेट्रोल और केरोसिन किस रेशो में होंगे इनिशियली, थ्री रेशो फाइव टू, और फाइनली क्या करें, ten litre of mixture is taken out and replace by kerosene, the ratio becomes two ratio three. जो थ्री रेशो टी टू था वो कितना हो गया, टू रेशो थ्री। इसका मतलब आपने ऐड क्या किया, केरोसिन ऐड किए, तो भाई केरोसिन ऐड किया तो पेट्रोल को करो बराबर, इसको करो दो से मल्टीप्लाई, इसको करो तीन से, तो ये कितना हो गया, तीन दूनी छः, सॉरी तीन दूनी छः, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ। क्लियर? ठीक है जी। देखो ये पेट्रोल है और ये क्या केरोसिन, आपने पेट्रोल को बराबर कर दिया, केरोसिन ऐड हो रहा है कितना, पांच यूनिट, और पांच यूनिट की वैल्यू कितनी दी है मुझे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, टेन लीटर, ठीक है।
एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, 2 लीटर। वो क्या कह रहा है, then total quantity mixture is container is, देखिए यहाँ पे कितनी है मेरे पास, 10, 10 गुना 2 कितना आ गया, 20। 20 कब थी जब 10 लीटर निकाला होता है, ऐड कर दो कितना आ गया, 30। या देखो एक बात बताओ, मैंने अगर 10 लीटर निकाला है, है ना, तो 10 लीटर ऐड किया होगा, डजेंट मैटर <coughs> पेट्रोल केरोसिन की कंसंट्रेशन चेंज हो रही नहीं हो रही। मतलब आप ये कह सकते हो इस केस में initial quantity is equal final quantity, initial quantity final quantity के बराबर, बिल्कुल जी है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैं यहां से 15 यूनिट की वैल्यू निकालता, 15 गुना 2 कितना हो जाता, 30। बिल्कुल सही समझ रहे हो आप कि अगर इस क्वेश्चन में ऐसा करता 12,016, ठीक है, तब भी मेरा आंसर यही आता, ठीक है जी। इसमें भी अगर मैं ये करता ना उसका 16, तब भी मेरे पास आंसर वही आना था। क्लियर। 16 गुना देखो कितना, नौ बटे चार, चार चौके सोलह, नौ चौके छत्तीस, तब भी इनिशियल क्वांटिटी कितनी आ रही थी मेरी 36, और यहाँ से भी कितनी आ रही है 36। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एक सीरीज शुरू होती है। चलिए होपफुली ये क्लियर हो गया होगा आपको और आपने नोट भी कर लिया होगा। क्लियर। चलिए, from a container 6 litre milk was drawn off drawn out and replaced by water. Again 6 litre of mixture was drawn out and was replaced by water. Thus the quantity of milk and water in the container after these two operation is nine ratio sixteen. The quantity of mixture is. देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है <coughs> कि आपके पास 6 लीटर मिल्क निकाला। देखो ये क्या है मैं बताता हूं। देखो मेरे पास क्या होता है, इसको मैं लिखूंगा remaining upon total ratio, R for remaining, ये क्या होगा total is equal to 1 minus of quantity out upon total quantity number of times. <coughs> अब सुनो जरा क्या चीज है, ये एक फॉर्मूला, स्पेसिफिकली फॉर्मूला है, ये स्पेसिफिक यूज होता है। कहाँ यूज होता है, जहां पे बार बार आप एक ही नंबर ऑफ क्वांटिटी को या एक ही, जैसे यहाँ क्या हुआ, again 6 litre of mixture, इस पहले कितना है 6 लीटर, क्लियर। और ये क्या है, इसको भी देखते हैं। देखो ये 9/16 जो है ना, ये क्या है मेरे पास, आ, ये मेरे पास बचा है किसका, water in the container these two operations, water upon remaining, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या है, अगर नो रिमेनिंग था तो टोटल कितना था, नाइन प्लस सिक्सटीन। ये समझने वाली बात है यहाँ पे। रिमेनिंग अपॉन, या आप ये बताओ पहले कितनी क्वांटिटी, जब कितनी क्वांटिटी बची है, कि अगर पहले टोटल 25 था ना, आफ्टर रिप्लेसमेंट अभी कितना रह गया 9। कि शुरू में अगर मैंने ना, अब मेरा 9 यूनिट कह रहे हो दो रिप्लेसमेंट के बाद, तो दो रिप्लेसमेंट से पहले ये कितना था 16 प्लस 9 कितना 25, क्योंकि 16 अब क्या आ चुका है आपके पास, ठीक है, मिक्सचर वाला। क्लियर। तो 1 माइनस ऑफ क्वांटिटी आउट कितनी है 6 लीटर अपॉन टोटल क्वांटिटी, और कितनी बार हुआ मेरे बच्चों, दो बार। खास बात क्या है, जो आपके पास यहां पे आएगा ना उसका स्क्वायर यहां बनेगा, यानी ये क्या हुआ नौ बटे पच्चीस यानी तीन बटे पांच का होल स्क्वायर, ये एक्चुअली ऐसे बनेगा मेरे बच्चों। क्लियर। देखो भाई स्क्वायर से कटा स्क्वायर, ये कितना बचा मेरे पास three by five is equal to one minus six upon total quantity. तो ये कितना आ गया one minus of three by five is equal to six upon total quantity. तो ये कितना बचा दो बटे पांच, सिक्स बाई टोटल क्वांटिटी। तो टोटल क्वांटिटी कितना हो गया <coughs> पंद्रह लीटर। क्लियर। टोटल क्वांटिटी कितना हो गया मेरे पास पंद्रह litre, option number A. Clear. अब ऐसे क्वेश्चन करने हैं, दोबारा इसका खेल सुनो। क्या है ये मेरे पास, दस the quantity of milk and water in container, यानी मिल्क और ये कितना वाटर नाइन रेशो सिक्सटीन। आपने क्या बोला देखो, from a container six litre milk was drawn out. इसका मतलब अगर अभी वाटर सोलह है और मिल्क मेरे पास नाइन है, तो टोटल मेरे पास मिल्क के शुरू में कितना रहा बेटा पच्चीस, क्योंकि शुरू में सिर्फ मिल्क ही था मेरे पास, वाटर तो मैंने ऐड करता गया हूं। Six litre of milk was drawn out and water is replaced with milk. Clear. तो ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा होपफुली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन है बिल्कुल। देखो eight litre of drawn from a cask of wine and it is then filled with water. This operation is perform three more times, यानी अब मेरे पास क्वांटिटी कितनी बार हुई है, चार बार। इसका मतलब remaining upon total is equal to one minus quantity out upon total quantity, और इसका क्या है number of times. Clear. Remaining कितना मेरे पास देखो, ये आ गया सोलह और टोटल कितना होगा सोलह प्लस पैंसठ यानी कितना एट वन। होपफुली अब आपको ये चीज समझ आ गई होगी। कई बार पजल भी हो जाओ ना, ये याद रखना कि अगर यहाँ पे ऐसे है one minus eight upon total quantity और कितने टाइम्स है, नंबर ऑफ टाइम्स कितना चार बार, तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, यहाँ पे भी एक होल पावर बननी चाहिए। जैसे मेरे पास कितनी आ गई टू बाई थ्री की पावर फोर, तो भाई फोर से फोर कटा है, कितना बचा मेरे पास two by three is equal to one minus eight by total quantity. तो ये कितना बचा वन माइनस और two by three is equal to eight upon total quantity. तो one by three is equal to eight upon total quantity. तो टोटल क्वांटिटी कितना आ गया आपके पास, आठ है twenty four litre. Option number B is the correct answer. Clear. तो प्लीज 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 बच्चों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए इन वीडियोस को, इन क्वेश्चंस को। क्लियर। चलिए जल्दी से नोट कर लीजिए। Let us move down to the next question.
चलिए जी, in a 48 litre mixture the ratio of milk and water is five ratio three. Milk ratio water कितना दिया मुझे? Five ratio three. How much water should be added in the mixture so as to ratio will be three ratio five. देखो इनिशियली मुझे ये दिया, फाइनली मुझे क्या करे, कितना चाहिए, मतलब रेशो उल्टा दो। क्लियर? आपको ऐड क्या करना है, how much water must be added. इसका मतलब मिल्क क्या रहना चाहिए बराबर। ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है आपकी। क्लियर? यानी पहले मिल्क और वाटर कितना था मेरे पास, पंद्रह रेशो नौ, और अभी कितना है पंद्रह रेशो पच्चीस। यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना ऐड हुआ है मेरे पास, सिक्सटीन यूनिट्स। क्या मुझे यही बताना है? Yes. But according to question क्या दिए, ये मेरे पास इनिशियल क्वांटिटी है मेरे पास। अब होपफुली आपको थोड़ा सा समझ आ गया होगा कि मिक्सचर इंडिकेशन का क्या प्रोसेस रहता है। पंद्रह नौ चौबीस, यानी चौबीस यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास? हाँ जी बताइए कितना है बेटा प्लीज। बिल्कुल सही, कितना है मेरे पास? 48 लीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास? दो लीटर। तो सोलह की वैल्यू कितनी आएगी? सोलह दूना दो बत्तीस लीटर। फटाफट क्वेश्चन करेंगे ऐसे, और सिलेक्शन भी ऐसे चुटकी बजाते लेंगे abhimanu IAS के साथ, बिकॉज अब टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने का टाइम आ गया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जल्दी से नोट कीजिए। चलेंगे आज के अंतिम प्रश्न की तरफ जल्दी से। आई थिंक दो क्वेश्चन बचे, अंतिम नहीं दो बचे हैं मेरे पास अभी। <coughs> चलिए, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए, आ सकता है ऐसा question. The ratio of milk and water in three samples is one ratio three, three ratio five and eleven ratio five. A mixture contains equal quantities of all three samples is made. What will be the ratio of milk and water in the new mixture? बताइए क्या आंसर होगा। देखो सबसे पहले क्या है मेरे पास, मिल्क रेशो क्या है, वाटर है। मैं पहले कंटेनर में बात करूं किस रेशो में, वन रेशो थ्री। मैं सेकंड कंटेनर की बात करूं किस रेशो में मेरे पास, थ्री रेशो फाइव। मैं थर्ड कंटेनर की बात करूं किस रेशो में, इलेवन रेशो फाइव। यानी पहले कंटेनर में कितना है चार, दूसरे में कितना है आठ, तीसरे में कितना है <coughs> सोलह। बट उसने एक वर्ड यूज किया भाई, contain equal quantities of all three samples. इसका मतलब जो पहले में क्वांटिटी, अगर पहले में दस लीटर है, दूसरे में भी दस लीटर होगा और तीसरे में भी दस लीटर होगा। मैं मान के चलता हूं कि यहां पे कितना है, एक लीटर, तीन लीटर, चार लीटर, तीन लीटर, पांच लीटर, आठ लीटर, ग्यारह, पांच, सोलह। इसका मतलब इसको क्या बनाओ, सोलह है, चार, दो और एक। इसका मतलब ये कितना हो गया मेरे पास, Milk and water कितना हो गया बेटा? चार बारह, ये कितना हो गया? छः दस, ये कितना हो गया? ग्यारह पाँच, बस ऐड कर दीजिए ग्यारह और छः सत्रह, चार इक्कीस, ये कितना हो गया? बारह बाईस और पाँच सत्ताईस, तो तीन सत्ताईस इक्कीस, तीन में <coughs> सत्ताईस, सात रेशो नौ, option number A is the right answer of this question. Clear? तो please like share and subscribe the channel as well as the video. समझ आ रहा है? आना भी चाहिए, मजा आ रहा है, आना भी चाहिए। क्लियर? जल्दी से चलिए जरा इसके पास। चलिए बच्चों <coughs> देखिए एवरेज का क्वेश्चन है, इसमें एलिगेशन लगाएंगे। The average weight of boys in a class is 30 kg and the average weight of girls in the same class is 20 kg. If the average weight of the whole class is 23.25 kg, what could be the possible strength of boys and girls respective in the same class? How will you do this question? देखो मेरे पास क्या दिया, एक क्लास है, क्लास लेटर दिया है, उसमें बॉयज हैं और इसमें क्या है, गर्ल्स हैं। Clear? The average weight of boys in the classes, average weight कितना है? थर्टी के जी बॉयज का, और गर्ल्स का कितना है? ट्वेंटी। एक बात था, वो कई बार बच्चे बोलते हैं सर बॉयज गर्ल्स की कॉम्बिनेशन कैसे बनेगी? बेटा एक पूरी क्लास है, क्लास बॉयज गर्ल्स से मिलकर बनी है, और अल्टीमेटली जो उनका वेट दिया कितना है पूरी क्लास का, 23.25। वेट कैसे होगा? केजी पर पर्सन। आप एवरेज वेट कैसे निकालोगे भाई? मगर मैं मेरी क्लास की बात करूं कैसे वेट बोलोगे आप? 10 केजी पर पर्सन, 10 केजी पर स्टूडेंट। इसका मतलब जो रेशो आएगी वो किसकी आएगी? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की। बताइए आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी बेटा। ये कितना हो गया? 3.25, ये कितना हो गया? 6.75। तो ये कितना हो गया मेरे पास? देखो 12 13 रेशो कितना? 27, तो 13 एंड 27, option number B is the right answer. Clear? मुझे क्या बोला है? बॉयज टू गर्ल्स, बिल्कुल जी बॉयज टू गर्ल्स पूछा ना, अगर एक गर्ल्स टू बॉयज पूछा था फिर नन ऑफ दिस आता मेरा, ठीक है। तो बॉयज टू गर्ल्स कितना आएगा मेरे पास? 27। क्लियर? तो option number B is the right answer. Clear? जल्दी से नोट कीजिए। <coughs> मैं अभी भी कहता हूं, मैं अभी भी बोल रहा हूं भाई नंबर वन किसी कारण से है, बता देता हूं दोबारा मेरे प्यारे बच्चों को, मैं फिर से बता दूं मेरे प्यारे बच्चों को सबको। देखो भाई 41 प्लस सिलेक्शन थी हमारे पास 2021 में और 27 से ज्यादा सिलेक्शन थी 2022 में। तो अब समय आ चुका है एक अच्छी टेस्ट सीरीज यानी abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज लेने का। तो नंबर ऑफ टेस्ट कितने मेरे बच्चों इसमें? 26। क्या मिल रही है? 8500 नहीं, सिर्फ और 6500 रुपीज की। इसमें कंप्लीट general studies के चार टेस्ट है अपने पास और सी सेट के कंप्लीट अपने पास चार टेस्ट हैं। क्लियर? नेक्स्ट मेरे पास क्या है, अगर आप हरियाणा जीके को फोकस कर रहे हो और हरियाणा जीके के बहुत अच्छे क्वालिटी के टेस्ट देख रहे हैं तो यहाँ पे क्या है, 10 से 15 क्वेश्चन प्रीलिम्स में आते ही आते हैं, 500 एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिलेंगे, कितने में? सिर्फ और सिर्फ चार हजार रुपए में, और सॉरी फोर हंड्रेड में, ना कि चार हजार, सिर्फ और सिर्फ कितने में? फोर हंड्रेड रुपीज में। Clear? Haryana GK test series है। क्लियर? तो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, please like share subscribe channel को करना मत भूलिए। Thank you. Link सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे दोनों टेस्ट सीरीज के बच्चों। Thank you.